देखिए, अगर आप एक tiktok एप्लीकेशन यूज़ करते हैं और उसके अंदर आपको अचानक ये इंटरफेस दिखाई देता है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखें, no internet connection, connect to the internet and try again. तो गाइस बेसिकली ये इंटरफेस क्यों आता है, इसको हम ठीक किस तरह कर सकते हैं, ये मैं आपको बताने वाला हूँ इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो को आपने बिल्कुल ध्यान से देखना है, कहीं पर भी स्किप नहीं करना। तो चलें वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो गाइस सबसे पहले हम बात करते हैं कि ये आता क्यों है। देखें गाइस, ये इंटरफेस इसलिए आता है, मान लीजिए आप एक वाईफाई यूज़ करते हैं, ठीक है, तो यहाँ से अपने वाईफाई को चेक करना है। अगर आपका यहाँ से वाईफाई ऑन है तो ठीक है, यहाँ पर आपने आकर चेक करना है कि आपका जो वाईफाई है वो किस डिवाइस से कनेक्ट है या नहीं, ठीक है। अगर कनेक्ट नहीं होगा तो आपको ये इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। वाईफाई जो है आपका वो तो ऑन है, लेकिन यहाँ से आपने चेकआउट करना है कि किसी डिवाइस से कनेक्ट है या नहीं, ठीक है। अगर यहाँ पे ये कनेक्ट नहीं होगा तो आपको ये इंटरफेस दिखाई देगा। ओके हो गया। और अब बात करते हैं कि मोबाइल डेटा की, ठीक है। अगर यहाँ से आपका मोबाइल डेटा ऑन है तो यहाँ से आपने चेक करना है कि ये जो इंटरनेट है यहाँ पे शो हो रहा है या नहीं, इंटरनेट जो है वो एक्सेस है या नहीं, ठीक है। अगर यहाँ पे आपका मोबाइल डेटा शो नहीं हो रहा, यहाँ से ऑन है, तभी जो है आपको ये इंटरफेस दिखाई देगा, ठीक है। अगर आपका वाईफाई यहाँ से ऑन है, ठीक है, यहाँ से और यहाँ से किसी डिवाइस से कनेक्ट है, फिर भी अगर आपको ये प्रॉब्लम आ रही है तो इसका सॉल्यूशन मैं आपको बताने वाला हूँ, ठीक है। अगर आप एक मोबाइल डेटा यूज़ करते हैं और यहाँ पे जो है मोबाइल डेटा शो हो रहा है लेकिन फिर भी ये प्रॉब्लम आ रही है, तो इसको हम किस तरह ठीक कर सकते हैं, आइए मैं आपको बताता हूँ। तो ये सबसे पहले आपने जाना है अपने मोबाइल की सेटिंग के अंदर। सेटिंग के अंदर जाने के बाद आपने चले जाना है ऐप्स मैनेजर के अंदर, ठीक है। किस मोबाइल में लिखा होता है ऐप्स मैनेजर, किस में लिखा होता है ऐप्स लिस्ट और किस में लिखा होता है इंस्टॉल ऐप। तो यहाँ पर आपने आ जाना है और यहाँ से आपने tiktok को ढूंढ लेना है, फाइंड कर लेना है, ठीक है। उसके बाद आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। तो गाइस इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। आपने सिंपली इसके ऊपर क्लिक करना है डेटा यूजेज पे, ठीक है। तो गाइस इसके ऊपर आप जैसे क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक मिलेगा डेटा नेटवर्क और दूसरा मिलेगा वाईफाई। यहाँ से आपने चेकआउट करना है कि ये जो दो बटन है ये आपके ऑन है या नहीं, ठीक है। अगर ये, ये आपके ऑफ है तो यहाँ से आपने इन दोनों बटन को यहाँ से ऑन कर देना है, ठीक है। अगर ऑन है तो आपने इनको छोड़ देना है। उसके बाद आपने बैक करना है, ठीक है। उसके बाद आपने आपकी ये जो डिवाइस है आपने इसको एक बार रीस्टार्ट कर देना है। उसके बाद आपकी ये जो प्रॉब्लम है ये सॉल्व हो जाएगी। ओके गाइस, तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज़।